वेल, नमस्कार टू एवरीवन। एक प्रश्न था अभी अ, कि सर Law of Attraction को हम लोग क्या astrology लर्न करते वक्त क्या यूज़ कर सकते हैं, और law of attraction is something जिसको यूज़ करके हम astrology को जल्दी सीख सकते हैं। और Law of Attraction के कोई ऐसे you know techniques या नियम बता दीजिए जिनको हम फॉलो करके थोड़ा सा जो हमारी लर्निंग है वो तेज़ हो जाए। या देखिए, वैसे तो astrology बहुत डीप है, और आपका जो क्वेश्चन है ये कि astrology के अंदर क्या Law of Attraction को हम लोग यूज़ कर पाएँगे या नहीं कर पाएँगे, तो डेफिनेटली देखिए, law of attraction is a kind of एक ऐसा यूनिवर्सल नियम है, एक ऐसी अ, मैं कहूँगा कि कला है। अगर आप यूनिवर्स से जुड़ना सीख जाते हैं, ठीक है ना, और उसको you know आपको ये बात समझनी पड़ेगी कहीं ना कहीं Law of Attraction तो एक ऐसा टूल है रादर कि अगर आप इसको ढंग से इम्प्लीमेंट कर दो, not only in learning astrology बल्कि कहीं पे भी यू नो, तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स या आपके मन की इच्छा अनुसार रिजल्ट्स, ठीक है ना। हालाँकि अ, इसमें क्या होता है कि we have to understand one thing कि Law of Attraction क्या कैसे काम करेगा। देखिए क्या है ना, Law of Attraction की पहली जो चीज़ अ, सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये बोला जाता है कि हमें बेसिकली अलाइन करना है खुद को यूनिवर्स के साथ। और जब हम अलाइन करते हैं खुद को यूनिवर्स के साथ तो उस केस में हमें बेसिकली एक तरह से एक अ, एक प्रोसेस होता है, उसके थ्रू गुजरना पड़ता है। और अगर आप बोलोगे कि सर अ, मतलब अ, मतलब उसके जो स्टेप्स हैं वो इजी वे में बता दो, तो मैं आपको इजी इजी स्टेप्स देता हूँ। देखो, Law of Attraction कई लोग ये बोलते हैं कि काम नहीं करता, ये भी एक मिथ कह लो या फिर ये कह लो कि ये भी एक थॉट प्रोसेस है लोगों के बीच में कि काम नहीं करता। सवाल इस बात का है कि एक वर्ड होता है विच इज कॉल्ड पात्रता, which is called you know आप उस चीज के लिए एलिजिबल भी हैं या नहीं, ये बात हमारे को समझनी पड़ेगी। और आपको अपनी एलिजिबिलिटी जो है ना वो प्रूव करनी पड़ेगी in front of you know जो यूनिवर्स के को जो सिंक्रोनाइज आपको जब अपने साथ करना है, तो आपको एक बात समझनी है कि आपके जो एफर्ट्स है ना वो रेगुलर एक तो होने बहुत ज़रूरी हैं। कंसिस्टेंसी जिसे एक शब्द हम बोलते हैं, ठीक है ना, उसको आप अगर बिकॉज देखिए सेल्फ डाउट या डाउट करना या ये ये काम करता है नहीं करता, ये सब फालतू की बातें हैं। अ, सारी चीज़ें यू नो जो प्रॉपर एक तरीके से जो कंसेप्ट्स हैं, देखो देखा जाए तो there are lot of lot of things जहाँ पे आप देखोगे कि जहाँ पर आपका कोई कंट्रोल नहीं है, कोई बस नहीं है, ठीक है ना, मगर आप कह देते हो कि अ, हम लोग ज़्यादातर मैं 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 करते रहते हैं। देखा जाए तो आपके माँ बाप आपको आपकी इच्छा अनुसार नहीं मिलते कभी, ठीक है ना। इसे इसी हिसाब से अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको वाइफ आपकी इच्छा अनुसार मिलती है, नहीं मिलती। आपको क्या सिचुएशंस इच्छा अनुसार मिलती है, नहीं मिलती। तो बहुत बार ये सिचुएशंस, ये जो बाकी जो पैरेलल नॉड पे एक तरह से एक यू पूरा यूनिवर्स चल रहा है, ये आपको चूज कर रहा होता है।
नंबर्स आपको चूज कर रहे होते हैं। आप किस फॉर एग्जांपल वार्ड के अंदर पैदा हुए या हॉस्पिटल में जिस जहाँ पे आप पैदा हुए उस उसका क्या you know plot का नंबर था। तो आपको ये सारी चीज़ें समझनी पड़ेंगी कि दीज यू नो ऐसी ऐसी जो चीज़ें हैं जैसे नंबर्स हो गए, जैसे कि मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपको आप कंट्रोल नहीं कर सकते, आप उनके साथ सिर्फ सिंक्रोनाइज कर सकते हो। तो आपको सिंक्रोनाइज करना मैं बता देता हूँ कि आपको astrology में करना क्या है। देखिए, Law of Attraction हो चाहे astrology हो, इन दोनों में जो एक बहुत इंपॉर्टेंट एक प्रिंसिपल माना जाता है, कंसिस्टेंसी तो इज़ वन वन थिंग, ठीक है ना। कंसिस्टेंट तो हमें रहना ही रहना है, हमें यू नो ऑलवेज इस बात को समझना है कि हम uh, मतलब जब तक जिएंगे तब तक हमें uh, अपने कर्मों को परफॉर्म करना ही करना है। In the same way we have to be consistent. अगर लर्निंग कर रहे हैं तो हमें लर्निंग को कंसिस्टेंट रखना है, सेल्फ डाउट नहीं करना है, ठीक है ना। तो आपको आप astrology के अंदर भी Law of Attraction को यूज़ कर सकेंगे। और मैंने बहुत सारे ऐसे इवन तरीके भी बताए हैं कि जहाँ पे where there is a will there is a way. मतलब फॉर एग्जांपल लोग कहते हैं कि हमें राशियों के एलिमेंट्स याद नहीं होते, तो मैंने फार्मूला दिया हुआ है अप्रिवाज अग्नि पृथ्वी वायु जल, ठीक है ना। उसको आप चार बार लगा, चार बार ऊपर से लेके बारह बार राशियाँ लिखी, एक बार एक तरफ राशि लिख के ऊपर पहली राशियों पे अग्नि पृथ्वी वायु जल लगा के उसको तीन बार रिपीट कर दी। तो ऐसे बहुत सारे कोर्स मेरे कोर्सेज के अंदर मैंने आपको फार्मूले दिए हुए हैं। बहुत सारे लोग हैं कि जो कहते हैं कि हमारे को बारह राशियाँ नहीं याद होती, तो मैंने आपको उसके भी फार्मूले बताए हुए हैं, ठीक है ना, कि आपको बारह राशियाँ कैसे याद करनी है, ठीक है ना। तो उसमें मैंने तीनों बहनें बताई हैं आपको, सिकतूवर, धमकुमी, ठीक है ना, इस तरह से। और मतलब ये आपको समझना पड़ेगा कि ये कंसेप्ट हमने बनाए हुए हैं और इन कंसेप्ट को हमने कैसे बनाया, कब बनाया, जब हमारी विलिंगनेस थी, हम लर्न करना चाहते थे। जो चैलेंजेस मैंने फेस किए अपनी लर्निंग के दौरान, मैंने उन्हीं को सॉर्ट आउट कर दिया अपने कोर्सेज के अंदर। सिंपल है, ठीक है ना। किसी को बारह राशियां याद नहीं हो रही, किसी को उसके तत्व याद नहीं हो रहे, तो उन सब के शॉर्टकट्स बता रखे हैं। किसी को उन राशियों के लॉर्ड्स नहीं याद हो रहे थे, उनके मैंने सारा नंबर नंबरिंग सिस्टम करके सारा इजी वे में समझा रखा है। तो मैंने तो आपका बहुत सारा काम आसान कर रखा है, बट बात यह कि मैंने किया कैसे, बिकॉज मेरी विलिंगनेस थी और मैं उस चीज़ को जानता था, उस उस चैलेंज को समझता था कि यहाँ पे स्टूडेंट या मैं फंसा था तो वहाँ पे कोई और भी फंस सकता है। तो this is how I have derived the things. But कहने का मतलब ये है कि आपको इस बात को समझना पड़ेगा कि जिस हिसाब से Law of Attraction का पहला नियम काम करता है कि आपको कंसिस्टेंट रहना है, तो आपको astrology में भी कंसिस्टेंट लर्निंग रखनी है अपनी। दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि सेल्फ डाउट नहीं करना है। तीसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि अपना कि आप एक तरह से ये समझ लीजिए कि हम ना दो तरह से चीज़ों को परसीव करते हैं, ठीक है ना, या फिर अफर्म करते हैं, ठीक है ना। एक होता है हम अपने केवल थॉट्स के अंदर, वर्ड्स के अंदर अफर्म करते रहते हैं, एक होता है हम लिख के अफर्म करते हैं। तो मैंने आप लोगों को इसलिए हमारे कोर्सेज के अंदर हम ऐप के अंदर तो नोट्स देते हैं, मगर आपको बोलते हैं कि आप खुद लिखो। वो लिखने का जो कारण है वो सिर्फ पता है क्या है, वो यही है कि आपको क्लैरिटी मिले कि जब आप लिखोगे तो, बिकॉज अब यहाँ पे टेक्निक ये बोलती है कि आपको दो तरह से अपने काम को करना है। आपकी गुड़ाई, लिखाई गुड़ाई जो है वो आपको लिखनी है, ठीक है ना। Whatever you learn you write at least once, आप वो लिखिए। और उससे क्या होता है कि आपकी मसल मेमोरी डेवलप होती है। मसल मेमोरी मतलब आपको आदत पड़ जाती है कि मेरे को कैसे कंसेप्ट्स को लर्न करना है। आप, आप, आपके हाथ को आदत पड़ जाती है, आप रीड करते हो दस बार, लिखते हो, देखते हो उधर नीचे ऊपर नीचे, तो that develops you know a kind of habit for your body also. आपकी बॉडी के अंदर वो चीज़ आपको एक अच्छी हैबिट के तौर पे डेवलप होती है, इससे आपकी मसल मेमोरी मजबूत होती है। तो आपको not only thoughts, not only कि हाँ चलो मैं पढ़ लूँ, या आप कोई सुन रहे हो किसी को, किसी का कंटेंट सुन रहे हो, तो नॉट ओनली दैट, वो तो करना ही करना है, that is one thing. But second thing जो है आपको, आपको लिखना है। अगर आप लिखोगे तो आपकी जो astrology की जो जर्नी है ना, by God you know trust me with the you know my own experience I am just sharing कि ये बहुत आसान हो जाएगी। और अपने आप को किसी से कंपेयर मत कीजिए। एवरी आज, आज की डेट में अगर फॉर एग्जांपल आप बोलोगे कि astrology की किसकी नॉलेज कितनी है, कोई पैमाना थोड़ा ना है इस चीज़ का। आप जितना गहरा उतर सकते हो उतर जाओ, ये तो समुद्र है, ठीक है ना। तो Law of Attraction के ये जो दो नियम है, थॉट्स और वहाँ पे तो रखना ही रखना है, किनेस्थेटिक लर्नर तो बनना ही बनना है हमें, ठीक है ना। थॉट्स के अंदर तो हमारे को रखना ही रखना है, हमारे को चीज़ों को प्रैक्टिस करनी है, इंप्लीमेंट करना है। Try to see more and more horoscopes. अगर आप देख सकते हो, लोगों को पकड़ लो, आपके अड़ोसी पड़ोसी और, और कुछ नहीं, कोई रिश्तेदार, कोई भाई बहन, किसी की भी, you know there are lot of people around and surround you. Bharatvarsh में तो कोई कमी नहीं है। और आप जो है प्रैक्टिस करने के पॉइंट ऑफ व्यू से फ्री में हॉरोस्कोप देखने स्टार्ट कर दो। आपको कौन मना कर रहा है? आप उस आदमी की जीरो टू ट्वेल्व, फिर बारह से अठारह, अठारह से चौबीस, चौबीस से अट्ठाईस, अट्ठाईस से बत्तीस, वो जो सारी जर्नीज मैंने समझाई हैं कैसे काम करती हैं, उन जर्नीज को बताना स्टार्ट करो। Let us start. आपको रोका किसने? और Law of Attraction आपको फायदा जब देगा जब आप पहले खुद को तो बोलोगे ना कि सेल्फ प्रोक्लेमेशन तो आपको करनी पड़ेगी ना। जब तक मैं ही नहीं बोलूंगा कि एस्ट्रोलॉजर भव्यदीप भाटिया, तो आपको जब आप खुद को एस्ट्रोलॉजर नहीं बोल पा रहे तो दुनिया कैसे बोलेगी? You have to think this way. So just work on your knowledge. और एक ए, मतलब एक दिन में ये मत सोचो कि मुझे बहुत सारी नॉलेज लेनी है। आप भले ही एक दिन में छोटा कंसेप्ट लेते हो, you know always walk in the baby steps पे काम करो।
ठीक है ना। बेबी स्टेप्स बहुत काम करते हैं Law of Attraction के अंदर भी और astrology के अंदर भी। एक कंसेप्ट को एक दिन में खत्म करो, उसको फिर सोचो, फिर उसको टाइम दो। बिकॉज क्या होता है ना कि आपने नॉलेज तो ले ली, मगर उस नॉलेज को डाइजेस्ट भी तो करवाना है ना। डाइजेस्ट करवाने के पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी बुद्धि में उसको पूरा, मतलब आपकी बुद्धि उसको पूरा उस एनग्रॉस कर ले, वो चीज़ करने के लिए आपको फिर जो आपने चीज़ आज सीखी, जो लर्न किया, उसके बारे में सोचना है। उसको ये सोचना है कि मैं इसको कहाँ कहाँ किन किन हॉरोस्कोप्स में देख सकता हूँ, और कुछ नहीं, अपने हॉरोस्कोप में देखना स्टार्ट करो, वो चीज़ें वेरीफाई करनी स्टार्ट करो। But you have to be enthusiast, you have to be you know kind of person who is having curiosity, तब you know it will help you in a big way. तो Law of Attraction में यू नो श्रद्धा अपनी बढ़ाएँ, it works, universe want to gives you, but you are ready, वो सोचो। मैं आपको बोल रहा हूँ आप एस्ट्रोलॉजर ब्ला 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 सिंह है, बट हाउ, यू नो, हमें कहीं ना कहीं अ, अ, लिखाई गुड़ाई सब करना है और छोटे छोटे स्टेप्स में करना है, बेबी स्टेप्स के अंदर हम आगे बढ़ेंगे। चैनल पे खूब सारे वीडियोस हैं, देखो डेली, ठीक है ना, क्यों नहीं देखते हो। एंड Law of Attraction को लेके अगर और डीप जाना चाहना चाहते हो कि अगर मैं आपको तीन या पाँच और इमीडिएट लर्निंग वाली टेक्निक्स बताऊँ तो मेरे को बताना, I will help you into that also. मगर अभी आज मैंने जो अभी आपको टेक्निक शेयर करी है कि हमें एक छोटा कंसेप्ट लेना है, अपनी नॉलेज कम लेनी है भले ही, ठीक है ना। मान लो आज साढ़े सात ही पकड़ी, फिर हमने सोलह डिविजनल चार्ट पकड़े, तो सोलह डिविजनल चार्ट के को हम कैसे देखेंगे। तो मतलब एक दिन में एक कंसेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करो और उसको फिर एक दिन दो दिन उसको सोचो उसके बारे में, उसको इम्प्लीमेंट करो, एक एकदम से आगे मत बढ़ो, take your time. And astrology एक एक्सपीरियंस है पूरा का पूरा, इस एक्सपीरियंस को जियो। जब जियोगे तो इस एनवायरनमेंट में रहोगे, और इस एनवायरनमेंट में रहोगे तभी तो इसको फील करोगे, यू नो। तो you should be thankful to the God. आप ग्रेटिट्यूड की तरह इस नॉलेज को एक्सेप्ट कीजिए। आप बोलिए कि भगवान हमारी पात्रता है, जस्ट भरो हमारे अंदर knowledge, then things will you know go in a very positive way. So think, जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट बातें बताई हैं, ठीक है ना, छोटा कंसेप्ट, कंसेप्ट को लेके लिखना है और कंसेप्ट के बारे में सोचना है, उसे डाइजेस्ट होने देना है यहाँ पे, और फिर उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करने की कोशिश करनी है। ये छोटी-छोटी चीज़ें करो, that is very important, it will help you in a big way. चलो guys, with this note we will end today's video. बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, और हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अगर आपको लगता है कि मैंने मेरे मैंने अभी अगर आपको मतलब मेरे से और कोई गाइडेंस चाहिए तो मुझे कमेंट पे बता दीजिए, या और कोई कंटेंट चाहिए तो मुझे बता दीजिए। I will make special content and I will put it on for you. धन्यवाद, चलिए नमस्कार।